अगर लोग खुद आके सामने बता देते के भाई हाँ ये चीज़े हैं अगर बॉलिवूट के सितारों ने खुद स्विकार किया होता एक बड़ी खबर आ गई है दिपिका पादुकॉन को समन भेज दिया गया है जी हाँ दिपिका पादुकॉन बॉलिवूट की A-Lister Heroine उनको समन भेजा गया है NCB की तरफ से दिपिका पादुकॉन को पेश होना होगा NCB के सामने और सवालों के जवाब देने होगे उस ड्रग चाट के संदर्व में जो ड्रग चाट उनकी NCB ने पकड़ी है जिसके आधार पर ये स जवाल उठने लगा है कि क्या दिपिका पादुकॉन भी ड्रग यूजर्स में शामिल हैं दिपिका पादुकॉन को समन भेज दिया गया है बॉलिवूट की अभिनेत्री दिपिका पादुकॉन उनको समन भेजा गया है उनको NCB के सामने पेश होना होगा अगर ये बातें खुद कहरे होते कलाकार, खुद सामने आरे होते सितारे, और ड्रग मैनेस के खिलाफ खड़े होते, शौइब चौधरी, तो किसी को समन जाता गया, सारा अली खान को भी गया है समन, दिपिका पादुकोन को भी गया है समन, तो दो बड़े सितारों को, श्रद्धा कपूर को एंसीबी की तरफ से समन भेज दिया गया है, इनको पेशोने के लिए का गया है, एंसीबी की तरफ से, अभी इस पर और जानकारी मिलती है, तो आपको बताते हैं, कब इनको पेशोना होगा, उसके पहले शौइब चौधरी, फटा बटा आपका कमेंट, कोई सामने आ रहा ह इसमें लीगल एंबिट में जो इनके खिलाफ सजा होनी चाहिए, वो सबको मिलनी चाहिए, लेकिन जहां हम बात कर रहे हैं, कि लोग सामने आकर बात करें, बहुत सारे सितारे ऐसे हमने देखे पिछले दो महीनों में, और पिछले कई सालों में, जिन्हों ने टेलिविजन की बात कर रही है, मैं शुकला जी की बात का जवाब दे दू, कि NCB का काम है, जो लार्जर स्केल पे ड्रक्स की स्मगलिंग हिंदुस्तान के अंदर हो रही है, जिसका बिजनेस 30,000 करोड से ज्यादा का है, NCB अगर उन पे जाधा फोकस करें, और ये काम लोकल पुलिस पे चोड़े के छोटे मोटे चरस गांजा, कौन ओटो रिक्ष्य वाला पी रहा है, कौन फिल्म स्टार पी रहा है, चौदरी साब थोड़ा सा रोक रहा है, थोड़ा सा रोकते हैं, एक बार खबर बता दे अपने दर्शकों को, सारा अली खान, श्रद्धा कपूर, दीपिका पादुकोन, तीन अभिनेत्रियों को समन भेजा गया है, नार्कोटिक्स कंट्रोल वीरो की तरफ से, अर्विंद ओजा हमारे सहयोगी आ गए है, इसी पर और जानकारी लेकर, अर्विंद ओजा बताइए क्या खबर आपके पास है?